नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Tasty Bong Foods में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं prawns with poppy seed, पोस्ता दाना के साथ prawns. बंगाली में इसे कहते हैं Chingri Posto. ये मेरे दादी माँ के हाथ का मेरा बहुत ही फेवरेट रेसिपी है। तो इसके बनाने के लिए हमें चाहिए prawns, झींगा या चिंगड़ी माछ जिसे हम बंगाली में कहते हैं। बड़ा हो छोटा हो कोई भी साइज़ का चलेगा, लेकिन चिंगड़ी को ठीक से क्लीन कर लेना है। अगर वो हो सकते हैं तो आप मार्केट से इसे क्लीन करा के लाइए, अदरवाइज़ खुद क्लीन करिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। इसकी जो चिंगड़ी के बैक में जो वेन होता है prawns में, उसको निकालना बहुत ज़रूरी होता है। अब क्लीन हो जाने के बाद उसमें मिलाइए Salt, थोड़ा सा टर्मरिक। टर्मरिक देने से क्या होता है, एक तो ये डिसइनफेक्टेड होता है अगर इसमें कुछ रह जाए, या इसका टेस्ट भी थोड़ा सा बदल जाता है, मैरिनेट होता है ये। अब मिलाने हैं वाइट मस्टर्ड, सफ़ेद सरसों, पोस्ता दाना और हरी मिर्च, फ्रेश चिली, हरी लाल। अब इन सबको मिला के ग्राइंडर में अच्छी तरह से पेस्ट करना है। ये पेस्ट इतने आसानी से नहीं होता है। थोड़ा सा हो जाने के बाद इसमें गुनगुना गर्म पानी मिलाइए, थोड़ा थोड़ा करके, ज़्यादा नहीं। गर्म पानी मिलाने के बाद ये बहुत आसानी से पेस्ट हो जाएगा। अब एक प्री हीटेड पैन पे 2 टेबलस्पून Oil लीजिए, प्रेफरेबली मस्टर्ड ऑयल, इसमें टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। अब इसमें देना है कलौंजी, काला जीरा, ब्लैक क्यूमिन, और फ्यू थोड़ा सा हाफ टी स्पून। अब इसमें मिलाने हैं मैरिनेटेड prawns और prawns को फ्राई करना है। ये फ्राइंग प्रोसेस थोड़ा देर तक, जब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए तब तक फ्राई करना है। एफिलिएटेड लिंक्स के लिए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लिक करिए, बहुत सारे रेसिपीज़ के लिंक दिए हुए हैं, बहुत सारे यूटेंसिल्स, इंग्रेडिएंट के लिंक्स दिए हुए हैं। अब इसको थोड़ा देर तक फ्राई करना है, टॉस कर सकते हैं। अभी हमने जो पोस्ता और सरसों का पेस्ट बनाया था Poppyseed और मस्टर्ड के, उसमें मिलाने हैं थोड़ी सी हल्दी और स्वाद अनुसार नमक। अब इसमें देना है 1 टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल, थोड़ा सा ज़्यादा ही है लेकिन इसी में तो आएगा वो टेस्ट। अब इसको थोड़ा सा ठीक से मिला लेना है।
ताकि mustard oil, turmeric, salt, posto और मस्टर्ड सीड साथ में चिली का जो टेस्ट है आप उसमें अच्छी तरह से घुल मिल जाए। बहुत ही बढ़िया रेसिपी होता है और मेरे तो बहुत फेवरेट है। मेरी दादी माँ, जिसको हम लोग दीदी माँ बोलते हैं, मैटरनल ग्रैंड मदर, उनका बनाया हुआ रेसिपी। आज तो वो है नहीं, लेकिन ये रेसिपी हमें याद है। तो जब ये क्रिस्पी फ्राई हो जाए, थोड़ी देर तक अच्छी तरह से फ्राई कर लीजिए। फ्राई हो जाने के बाद इसमें मिलाने हैं वो सरसों पोस्ता दाना का जो पेस्ट है। अब इसको हल्के हाथों से थोड़ा सा मिक्स कर लेना है ताकि जो पेस्ट है वो चारों तरफ फैल जाए। थोड़े देर तक पकने के बाद धीमे आंच में इसको पकाइए, नहीं तो जल ना जाए। थोड़ा सा टॉस भी कर सकते हैं। It's a very nice recipe. Prawns जिनको फेवरेट है वो तो ट्राई करें, जिनको फेवरेट नहीं है वो भी एक बार ट्राई करके देखें, हो सकता है अच्छा लग जाए। अब इसमें देने हैं थोड़े स्लाइस्ड चिली और एक लीड से ढक दीजिए and let it cook for 4-5 minutes. इस प्रोसेस में क्या होगा, जो मसाले का टेस्ट है वो PRAWNS के अंदर चले जाएंगे। बस और क्या, इतनी सी आसान सी रेसिपी है। Takes hardly 15-20 minutes to prepare. चलिए तैयार हो गया हमारा Chingri Posto या झींगा पोस्ता, prawns masala, mustard prawns, जिस नाम से भी आप बुलाएं, लेकिन होता है ये बहुत लजीज। और ट्राई ज़रूर करिए और करें हमें बताइए कि कैसा बना आपका PRAWNS Posto. हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और कमेंट करके हमें बताइए कि हमारा रेसिपी आपको अच्छा लग रहा है कि नहीं। Thank you.